Hello friends, Minakshi boutique में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम इस तरह के ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे, saree cover बनाएंगे, बिल्कुल फ्री जीरो कॉस्ट में। इसमें मैंने बटन का यूज किया है, जिप का यूज नहीं किया है। आप चाहे तो इसमें जिप लगा सकते हैं। तो ये देखिए इसमें कितनी सारी साड़ियाँ आ गई हैं और जिन्हें जिप लगाने नहीं आती है वो भी इसे आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए ये देखिए मैंने आटा बैग का यूज किया। आप चाहे तो इसमें प्लास्टिक की राइस बोरी भी लगा सकते हैं। आटा बैग छोटी पड़ गई थी तो इसे जोड़ के बड़ा कर लिया है। नीचे में लाइनिंग रखा है, बीच में आटा बैग और ऊपर में मेन फैब्रिक रखा है। तीनों को मिलाते हुए पिन लगा के सेट कर लेंगे। फिर इसके किनारे पे सिलाई लगाएंगे और बीच में भी सिलाई लगा के क्विल्ट कर लेंगे। इसकी लंबाई है यहाँ से इकतीस इंच और चौड़ाई है सत्ताईस इंच। फिर देखिए सिलाई लग गई है और इसमें जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे। तो ये देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक कट हो गई है। और फिर देखिए इस तरह से हम फोल्ड करेंगे, एक फोल्ड करेंगे फिर दूसरा फोल्ड करेंगे। इसी तरह से सभी किनारों को हमें फिनिश कर लेना है। तो ये देखिए किनारे सिलाई लग के फिनिश हो गई है और अब इसे हम साइड रखेंगे। और इस तरह की ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक जो होती है रेडीमेड कपड़ों के साथ आती है, वही वाला पीस है। और देखिए इसमें हम ग्यारह बाई ग्यारह इंच का पीस लेंगे, थोड़ा एक्स्ट्रा रखा है। और यहाँ से ये चौड़ाई में देखिए एक पट्टी लेंगे, तीन इंच सीधी पट्टी लेंगे। तो एक साइड से हम पट्टी से फिनिश करेंगे, इसको उल्टा करके रखेंगे, इसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे। और फिर इसे देखिए इस तरह से सीधा करके एक फोल्ड करेंगे, फिर दूसरा फोल्ड करेंगे, फिर इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग के पट्टी लग के रेडी हो गई है। और फिर ऊपर की तरफ से देखिए हमें नौ इंच पे निशान लगाना है। यहाँ से जहाँ से हमने पट्टी फिनिश किया है वहाँ से नौ इंच पर निशान लगाना है। और इस तरह से नौ इंच पर निशान जो लगाया है उसको सीधा कर लेंगे और फिर यहाँ से इस पे सेंटर का निशान लगा लेंगे। तो नौ इंच का जितना निशान लगाया है वहीं से हमें अटैच करना है। और मेन फैब्रिक लेंगे जो हमने इकतीस इंच लंबाई में लिया था, तो लंबाई के साइड से हमें इसको अटैच करना है। फिर इसका सेंटर निकाल लेंगे। तो यहाँ पर जो हमने सेंटर पर निशान लगाया है और प्लास्टिक वाले सीट पे भी जो सेंटर का निशान लगाया है उसको मिलाते हुए हमें अटैच करना है। और यहाँ से देखिए हमने नौ इंच पर निशान लगाया था, वहीं से हमें अटैच करना है। एक्स्ट्रा जो भी प्लास्टिक सीट है वो अंदर की तरफ जाएगा। हमने एक्स्ट्रा रखा है ताकि वो प्लास्टिक सीट फटे नहीं। यहाँ से हमें सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए सिलाई लग गई है, अटैच हो गई है। और जो हमने प्लास्टिक सीट अटैच किया था जस्ट उसके सामने ही इस तरह से रखना है। सामने में हमें कॉर्नर्स पे निशान लगाना है। तो यहाँ पे नौ इंच पे हम निशान लगाएंगे और इधर से भी नौ इंच पे निशान लगाएंगे। नौ बाई नौ इंच का, नाइन बाई नाइन इंच का बॉक्स बना लेना है। दूसरे साइड भी हमें नाइन बाई नाइन इंच का बॉक्स बना लेना है।
निशान लगा लेंगे और फिर इसका बॉक्स बना लेंगे, इसको सीधा कर लेंगे। तो ये हमारा बॉक्स बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए बॉक्स बन गई है। अभी देखिए इसे हम कट नहीं करेंगे, इस तरह से निशान को मिलाते हुए यहाँ से हम पिन लगा लेंगे। आप चाहे तो कट कर सकते हैं या फिर ऐसे ही रहने दे सकते हैं। और नीचे की साइड देखिए इस तरह से हमें मिलाते हुए पिन लगा लेंगे, फिर इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो ये अच्छे से स्टिफ रहेगा और कड़क सा रहेगा, इसको हम कट नहीं करेंगे। तो यहाँ इस तरफ भी हमें इसी तरह से पिन लगा लेना है। और नीचे की तरफ देखिए निशान को इस तरह से देखेंगे और पकड़ते हुए यहाँ पर पिन लगा लेंगे। तो ये देखिए पिन लग गई है और फिर हमें यहाँ से सीधे में सिलाई लगा लेना है। उसी तरह से दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए सिलाई लग गई है। और अब हम, आप चाहे तो इसे कट कर सकते हैं या फिर ऐसे ही रहने देंगे। तो मैं इसको ऐसे ही रहने दूंगी और इसके किनारे पे सिलाई लगा लेंगे। तो इससे ये थोड़ा कड़क सा हो जाएगा, स्टिफ रहेगा। तो इसके किनारे पे हमें मिलाते हुए सिलाई लगा लेना है दोनों साइड में। तो ये देखिए सिलाई लग गई है दोनों साइड। अब इसे सीधा कर लेते हैं, इसके कॉर्नर्स को निकालते हुए, कॉर्नर्स को निकालते हुए अच्छी तरह से सीधा करते हुए इसको सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए सीधा हो गया है। और अब देखिए इस साइड से हमें जॉइंट करना है। जो हमने प्लास्टिक सीट लगाया था उसको मिलाते हुए इसके ऊपर से सिलाई लगा लेना है। दूसरे साइड भी इस तरह से मिलाते हुए सिलाई लगा लेंगे। काफ़ी आसानी से ये ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो जाता है। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और ये ऑर्गेनाइज़र हमारा बन गया। अब इसके लिए हम फ्लैप रेडी करेंगे। तो फ्लैप के लिए भी मैंने मेन फैब्रिक, लाइनिंग और आटा बैग लिया है। इसकी लंबाई है उन्नीस इंच और चौड़ाई है चौदह इंच। इसके किनारे पे सिलाई लगाएंगे और फिर देखिए इसके किनारे को हम इस तरह से फिनिश करेंगे। हाफ इंच जितना फोल्ड करेंगे और एक साइड में हम लगभग एक डेढ़ इंच का फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और ये जो चौड़ा पट्टी है वो आगे की तरफ को रखेंगे और फिर देखिए हम इसको अटैच करेंगे इस तरह से। तो जो पतली वाली हमने फोल्ड किया है उसे हम पीछे की तरफ रखेंगे और मिलाते हुए पहले पिन लगा लेंगे। यहाँ भी पिन लगा लेंगे, फिर इसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ से यहाँ सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग गई है। और ये देखिए जो हमने चौड़ा फोल्ड किया था उसे हम आगे की तरफ रखेंगे। और ये देखिए लगभग एक सवा एक इंच की पतली पट्टी है। इसको एकदम बारीक सी हमें डोरी बनानी है, सिलाई लगानी है, पतली सी पट्टी सिलाई करनी है। तो ये देखिए सिलाई हो गई है। अब इसमें हम लगभग तीन इंच की कट करेंगे। तीन इंच लंबी हमें कट करना है। इसका हम लुक लगाएंगे।
तो ये देखिए आप चाहे आप अपने पसंद से कितनी भी लगा सकते हैं। तो ये हमें इसका लुक लगाना है। तो यहाँ पर निशान लगा लेंगे और जहाँ जहाँ आपको लगाना है वहाँ पे निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से ये बटन के लिए हमारा लुप रेडी हो जाएगा। यहाँ पे रखेंगे, जहाँ जहाँ आपको लगाना आप लगा सकते हैं। तो दो आगे की साइड और दो दो साइड में भी हम इस तरह से इसको लगा के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा लुक सिल के रेडी हो गया है। और जहाँ जहाँ हमने लुप लगाया है उसके ऊपर से हमें बटन्स लगाने हैं। तो इस तरह से रखते हुए हम देख लेंगे और फिर निशान लगा लेंगे। जहाँ जहाँ हमने लुप अटैच किया है वहीं पे हमें निशान लगा लेना है, उसके ऊपर से हमें बटन्स को लगाना है। तो ये देखिए सभी जगह निशान लग गए हैं। अब इस तरह के बटन्स जो पुराने कपड़ों से निकलते हैं वही वाले बटन्स है, इसको हम सुई धागा से अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए सभी जगह पे बटन्स लग गए हैं और ये हमारा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो गया है बिना जिप के। और ये देखिए इसमें कितने सारे साड़ियाँ आ गई हैं। आप अपने पसंद से किसी भी तरह के कपड़े को स्टोर करके रख सकते हैं। साड़ियों को रखने के बाद देखिए इस तरह से बटन्स लगा लेंगे। आप चाहे तो इसमें वेलक्रो को भी अटैच कर सकते हैं या फिर जिप को भी लगा सकते हैं। तो जिनको जिप लगाने में परेशानी होती है उनके लिए बहुत ही आसान तरीका है। और देखिए कितने सारे साड़ियाँ इसमें ऑर्गेनाइज हो गई है। अपने पसंद से किसी भी तरह के कपड़े को इसमें आप स्टोर कर रख सकते हैं, साड़ियों को या फिर किसी भी तरह के कपड़े को रख सकते हैं। यहाँ से इसकी लंबाई सत्रह इंच है और चौड़ाई इसकी बारह इंच है और यहाँ से ऊंचाई इसकी साढ़े नौ इंच की बन के रेडी हो गई है। और देखिए कितना आसान है, यहाँ से ट्रांसपेरेंट शीट लगाया है तो इसमें आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी साड़ियाँ इसमें रखी हैं। और जब ज़रूरत हो तो बटन्स को खोल के निकाल लेंगे और साड़ी को निकालेंगे और फिर काम हो जाने के बाद इसको हम बंद करके रख देंगे। इस तरह से खुले में रखेंगे तो साड़ियाँ गंदी हो जाती है या फिर इस तरह से आप स्टोर कर रख सकते हैं। इसको आप वार्डरोब में भी रख सकते हैं, रैक में भी रख सकते हैं, अलमीरा में भी रख सकते हैं।
इस तरह के ऑर्गेनाइज़र जब हम मार्केट से लाते हैं तो वो काफ़ी महंगी मिलती है और जल्दी ख़राब हो जाती है। इसमें आप अपने क्लॉथ्स को, बच्चों के खिलौनों को या फिर सर्दियों के कपड़ों को या फिर रजाइयों को स्टोर करके रख सकते हैं। इसे आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग बड़ी या छोटी भी बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने पुरानी पैंट ली है। आप किसी भी तरह के पुराने क्लॉथ्स को ले सकते हैं, पुरानी बेडशीट हो गई या फिर कोई भी पुराना कपड़ा ले सकते हैं। तो ये पुरानी पैंट है जो ख़राब हो गई है, नीचे की मोहरी भी ख़राब हो गई है और पॉकेट के साइड भी ख़राब हो गई है। और इसमें लगाने के लिए एक चावल गेहूँ की बोरी लेंगे। तो सबसे पहले हम पैंट को इस तरह से सेट कर लेना है और यहाँ से हम कट कर देंगे। आप इसे अपने साइज़ के हिसाब से बड़ी या छोटी भी बना सकते हैं और नीचे की जो मोहरी है उसकी सिलाई भी हम खोल देंगे ताकि इसकी लेंथ बड़ी हो जाए। कट कर देंगे तो छोटी हो जाएगी और साइड की सिलाई हम इस तरह से खोल लेंगे और इसे सीधा कर लेंगे। दूसरे पीस में भी सीधा कर लेंगे।
और हमें इसे इस तरह से ज्वाइंट कर लेना है। तो ये हमारा बड़ा सा पीस बन के रेडी हो जाएगा। बीच से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और ये हमारा बड़ा सा पीस बन गया है। और इसमें लगाने के लिए जो हमने चावल गेहूं की बोरी ली थी इसे भी कट कर लेंगे। यहाँ से ये देखिए एक्स्ट्रा हो रहा है तो इसे कट कर लेंगे। आप अपने साइज़ के हिसाब से बना सकते हैं। तो यहाँ से ये देखिए छत्तीस इंच है और यहाँ से ये अट्ठाईस इंच है। और अब हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे मिलाते हुए और एक बार और फोल्ड करेंगे तो ये हमारा चार फोल्ड में हो गया। और यहाँ पर एक पिन लगा लेंगे ताकि इधर उधर ना घस के। और यहाँ से हम सात इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से भी सात इंच पे निशान लगाएंगे और इसका एक बॉक्स बना लेंगे। तो इस तरह से मिलाते हुए इसका बॉक्स बना लेंगे और अब इसे कट कर देंगे। तो ये देखिए कट हो गया है और ये हमारा एक पीस रेडी हो गया चावल गेहूं की प्लास्टिक की बोरी का। ये जो हमने पैंट वाला पीस रेडी किया था उसके ऊपर हमें इस तरह से रखना है। ये सीधा वाला हिस्सा है और ये जो चावल गेहूं की बोरी वाला है इसे हमें इस तरह से उल्टा करके रखना है, मतलब प्रिंट वाला हिस्सा ऊपर की तरफ रखना है और इसे इस तरह से पिन लगा के सेट कर लेना है। और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा है उसे कट कर लेंगे। और इसके किनारे में हमें यहाँ से देखिए थोड़ा सा हमें खुला रखना है और बाकी चारों जगह पे मतलब सारे जगह पे सिलाई लगा के रेडी कर लेना है। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और इसमें जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर देंगे। और ये देखिए पैंट वाला हिस्सा हमने सीधा रखा था और चावल गेहूं की जो बोरी है, जो वाइट वाला पोर्शन है उसे नीचे की तरफ रखा था और प्रिंट वाला ऊपर की तरफ रखा था। और यहाँ पे कॉर्नर्स पे छोटे छोटे कट्स लगा देंगे और जो हमने थोड़ा सा खुला छोड़ा है वहाँ से इसे सीधा कर लेंगे। तो ये जो प्रिंट वाला हिस्सा है प्लास्टिक की बोरी का वो अंदर की तरफ चला जाएगा, वो अंदर हो जाएगा, उल्टा की तरफ है तो वो अंदर की तरफ चला जाएगा। और इसे इस तरह से कॉर्नर को निकालते हुए सीधा कर लेंगे। और यहाँ से जो खुला हुआ है वहाँ से हमें इस तरह से मिलाते हुए इसके सभी जगहों पे किनारे पे सिलाई लगा लेना है और फिर यहाँ से इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और ये देखिए वाइट वाला हिस्सा प्लास्टिक का बोरी का ऊपर की तरफ आ गया है। और ये देखिए कॉर्नर से जो पीस बचा था उसे मैंने ज्वाइंट करके बड़ा पीस बना लिया है। इसे इस तरह से कट कर लेंगे। इसका हम हैंडल बनाएंगे। पंद्रह बाय थ्री इंच का दो पीस लिया है। इसे इस तरह से फोल्ड करके इसका हैंडल बना लेंगे।
इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए हमारा हैंडल बन के रेडी हो गया। अब हम इसे हैंडल अटैच करेंगे इसमें। तो हमें इस तरह से मेजर कर लेना है और देख लेना है जहाँ कम वाला हिस्सा है तो एक साइड से कम है और एक साइड से ज़्यादा है, तो कम वाले हिस्से की तरफ से हमें हैंडल को अटैच करना है और इस तरह से हम इसका सेंटर मार्क कर लेंगे। सेंटर मार्क करने के बाद हमें यहाँ से निशान लगाना है दोनों साइड में सेंटर मार्क से रखते हुए थ्री इंच और थ्री इंच पे, तीन इंच तीन इंच पे निशान लगाना है। यहाँ से हम हैंडल को अटैच करेंगे। इस तरह से पिन लगा के पहले सेट कर लेंगे और उसके बाद उसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे। सेम उसी तरह से हमें दूसरे साइड भी हैंडल अटैच कर लेना है। तो ये देखिए हमारा हैंडल अटैच हो गया है। और अब हम इसे इस तरह से कॉर्नर से मिलाते हुए पहले पिन लगा लेंगे, फिर उसके बाद इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। उसी तरह से दूसरे साइड भी पिन लगा के सेट कर लेंगे। बाकी सारे किनारों को भी इस तरह से मिला लेंगे, कॉर्नर्स को मिलाते हुए इस तरह से कॉर्नर्स को मिलाएंगे और पिन लगा के सेट कर लेंगे। फिर उसके बाद सभी के ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और अब हम इसे सीधा कर लेंगे। इसके कॉर्नर्स को निकालते हुए सीधा करेंगे, इसके किनारे को अच्छी तरह से निकाल लेंगे और सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए सीधा हो गया है और एक जगह पे हम निशान लगा लेंगे और इसके किनारे का हम मेजर कर लेंगे, चारों साइड के राउंड का मेजर कर लेंगे। तो यहाँ से ये देखिए ये साठ इंच आ रहा है और इसमें हम एक इंच प्लस कर लेंगे, यानी कि इकसठ इंच हमें लेना है। तो इस तरह के कोई भी आप कपड़ा ले सकते हैं, बेडशीट हो गई पुरानी या फिर कोई भी पुरानी प्लाजो है या फिर कोई भी पुरानी साड़ी है, कोई भी फैब्रिक आप ले सकते हैं इसके फ्लैप बनाने के लिए। तो मैंने पुरानी साड़ी का यूज किया है, ये देखिए दो लेयर में है। इसमें हम इसका फ्लैप बनाएंगे। तो यहाँ से हम इकसठ इंच लेंगे, यहाँ से इकसठ इंच लेंगे और यहाँ से हम तेरह इंच लेंगे। और अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से इसे इस तरह से रखेंगे दो लेयर में और यहाँ से दो इंच पे निशान लगाएंगे और उसके बाद यहाँ से हमें यहाँ से यहाँ तक सिलना है और ऊपर नहीं सिलना है। तो यहाँ देखिए हमने दो इंच पे जो निशान लगाया था वहाँ तक हमें नहीं सिलना है, उसके नीचे से सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए दो इंच तक हमने खुला छोड़ा था और अब हमने हमें इस तरह से इसके ऊपर से सिलाई लगाना है। तो ये देखिए सिलाई लग गई है, ये हमारी डोरी लगाने के लिए बन गया है। और इसे इस तरह से हम पहले हाफ इंच, आधा इंच, फिर उसके बाद एक इंच का फोल्ड करते हुए इसके ऊपर से पूरे में सिलाई लगा लेंगे।
लगभग ये डेढ़ इंच का ये फोल्ड हो गया। इस तरह से हमें किनारे पर लॉक करके सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए हमारे फ्लैप के लिए डोरी वाला बन के तैयार हो गया है। और अब हम इसे अटैच करेंगे मेन पीस में। तो ये देखिए ये जो सीधा वाला हिस्सा है अंदर की तरफ को है, ये देखिए हमारा सीधा है और ये उल्टा है। तो हम इसे इस तरह से पहना देंगे, मतलब अंदर की तरफ कर देंगे और इसको इस तरह से मिलाते हुए जो अंदर वाला हिस्सा है उसे मिलाते हुए इस तरह से पहले पिन लगा के सेट कर लेंगे। तो हमें सीधा उल्टा देख लेना है, उल्टा वाला हिस्सा अंदर की तरफ को रहेगा। तो ये जो सीधा है उसे हमें मिलाना है। इस तरह से मिलाते जाएंगे और पिन लगा के सेट कर लेंगे और हैंडल को अंदर की तरफ को रखेंगे और इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए सिलाई लग गई है। और अब हम इसे इस तरह से अंदर की तरफ को कर लेंगे फ्लैप और फिर इसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे और हैंडल को ऊपर की तरफ को करते हुए इसके किनारे पे सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से हमारा पाइपिंग जैसा बन जाएगा। तो ये देखिए सिलाई लग के रेडी हो गई है और देखिए अंदर से भी ये काफ़ी अच्छे से फिनिश हो गई है। और ये अब हम क्या करेंगे, इसके कॉर्नर पे हमें इस तरह से पकड़ते हुए एक सिलाई लगा लेंगे ताकि किनारे अच्छे से फिनिश हो जाए और देखने में भी इस तरह से वो काफ़ी अच्छी लगती है। तो ये देखिए सिलाई लग गई है चारों कॉर्नर्स पे। तो ये देखिए हमारा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो गया है। और अब हमने जो डोरी वाला बनाया था तो इसके लिए हम डोरी बनाएंगे। तो इस तरह से रेडीमेड ट्राउज़र वगैरह में जो डोरी आती है उसका भी आप यूज कर सकते हैं और नहीं तो आप फैब्रिक के भी बना सकते हैं। तो हमें डोरी कितनी बड़ी लेनी है देख लीजिए। तो ये देखिए जो हमारा मेन पीस है उससे हमें थोड़ा सा पाँच छः इंच लगभग बड़ा रखना है। तो इसके लिए मैंने ये साड़ी वाले फैब्रिक का ही डोरी बनाया है और ये दो इंच चौड़ी पट्टी है। इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे तो ये हमारी डोरी बन के रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए हमारी डोरी बन के रेडी हो गई है। अब इसे हम लगाएंगे। तो इस तरह से आप पिन ले लें, कोई भी पिन ले सकते हैं। और इसे हम जो हमने फ्लैप बनाया था इसमें डोरी लगाने के लिए खुला छोड़ा था उसमें हम डोरी लगा लेंगे। तो ये देखिए हमारी डोरी लग गई है और इसके किनारे पे हम गांठ लगा देंगे तो ये अच्छी तरह से लॉक हो जाएगा, खुलेगा नहीं। और ये देखिए बेस के लिए हमें सेम मेजरमेंट का इसके लिए कार्डबोर्ड कट करना है। कार्डबोर्ड लगाने से इसकी फिनिशिंग अच्छी होती है और ये स्टिफ रहता है। हमें इसे इस तरह से सेट कर लेना है कार्डबोर्ड को अंदर की तरफ से। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये सेट हो गया है। सेम मेजरमेंट का कट किया था, इस तरह से ये अच्छे से स्टिफ रहता है। ये देखिए हमारा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो गया। अब मैं इसे इसमें आपको क्लॉथ्स रख के दिखाती हूँ। देखिए इसमें कितने सारे क्लॉथ्स आ गए हैं। आप इसमें सर्दियों के कपड़े भी रख सकते हैं, कंबल वगैरह भी रख सकते हैं। तो ये देखिए कितने सारे साड़ी इसमें रखे हुए हैं।
क्लॉथ को रखने के बाद इसका जो फ्लैप है हम इसे इस तरह से पैक कर लेंगे। इस तरह से डोरी को जब खींचेंगे तो ये अच्छी तरह से बंद हो जाएगा और इससे हमारे क्लॉथ्स गंदे भी नहीं होंगे। अब इस ऑर्गेनाइज़र को अलमीरा में भी एडजस्ट कर सकते हैं या फिर रैक पे भी रख सकते हैं। तो कितनी आसानी से हमने ये पुराने पैंट से और एक चावल गेहूं की बोरी से और पुरानी साड़ी से ऑर्गेनाइज़र बना के रेडी कर लिया। तो फ्रेंड्स, इस तरह का ऑर्गेनाइज़र आप भी बना सकते हैं, वो भी घर पे पड़े हुए बेकार चीज़ों से और बहुत ही आसान तरीके से। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है, थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।